Hello everyone, welcome to EduTap. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाई आज के हमारे इस सेशन में। और आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं tips and tricks to solve coding and decoding question. तो मिक्स कोडिंग के जो क्वेश्चन होते हैं उनको सोल्व करने की आसान ट्रिक या कैसे हम लॉजिक को फाइंड कर सकते हैं, वही हम आज के सेशन में डिस्कस करेंगे। सेशन में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें। फ्री कंटेंट और नोटिफिकेशन के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल भी जरूर ज्वाइन करें। तो do subscribe our YouTube channel as well as join our Telegram channel, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया गया है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो आप सबकी स्क्रीन पे आ चुका है। Read the following information carefully and answer the questions given below. तो आपके पास क्या है कि एक सर्टेन जो कुछ वर्ड्स आपको दिए गए हैं राइट हैंड साइड की तरफ, जिनको लेफ्ट हैंड साइड में कुछ कोड्स के साथ कोड किया गया है। और वो कोड क्या हो सकते हैं, आपके लेटर्स भी है, सिंबल भी है, नंबर भी है, बट आपको ये पहचानना है यहाँ पे कि क्या लॉजिक यूज करके इन कोड्स को इन इन वर्ड्स को इन कोड्स के साथ डिकोड किया गया है। ठीक है भाई, तो जब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चंस को सोल्व करना हो, आपको दो चार चीजें हमेशा माइंड में रखनी है। या तो लॉजिक लगता है टोटल नंबर ऑफ लेटर्स के बेस पे, ठीक है, किस पे लगता है, टोटल नंबर ऑफ लेटर्स उस वर्ड के अंदर कितने हैं, तो इस बेस पे लॉजिक लग सकता है। या फर्स्ट लेटर से लॉजिक लग सकता है, फर्स्ट लेटर किसी भी वर्ड का फर्स्ट लेटर हो सकता है, या लास्ट लेटर से लॉजिक लग सकता है, ठीक है भाई, या फिर नंबर ऑफ वोवल्स या कॉन्सोनेंट से नंबर ऑफ वोवल उसके अंदर कितने हैं इस पे लॉजिक लग सकता है, या नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स पे लॉजिक लग सकता है, और या फिर अन्य जो भी लेटर्स बचते हैं सेकंड लास्ट, लास्ट थर्ड, या लेटर्स के अपोजिट लेटर्स, समझ रहे हो, इन सब पे बेस्ड भी लॉजिक हो सकता है। ठीक है, तो सबसे पहला काम क्या करना है, हम यहाँ पे क्या चेक करेंगे, सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ लेटर से ही चेक कर लेते हैं, कहीं वही वाला लॉजिक तो यूज नहीं हो रहा। जैसे म्यूजिक की बात करूं तो यहाँ पे फाइव लेटर्स हैं भाई, इज की बात करूं तो यहाँ पे टू लेटर्स हैं, नेचुरल की बात करें तो यहाँ पे सेवन लेटर्स हैं, और मेडिसिन की बात करूं तो यहाँ पे एट लेटर्स हैं। तो क्या मुझे यहाँ से कोई हिंट समझ में आ रहा है? बिल्कुल समझ में आ रहा है कि जितने भी नंबर ऑफ लेटर्स हैं उतने ही यहाँ पे क्या नंबर्स को यूज किया गया है। जैसे फाइव है, टू है, सेवन है, एट है, तो जो कोड्स यहाँ पे अवेलेबल है उनमें भी फाइव, टू, सेवन और एट का यूज हुआ है। ठीक है, तो यहाँ से एक हिंट हमें मिल गया कि इन सब के यही कोड होंगे, और कोड में हमें यह भी पता चल गया कि किस पर्टिकुलर वर्ड के लिए क्या कोड यूज हुआ है। जैसे मैं म्यूजिक की बात करता हूं, ठीक है, तो म्यूजिक में कितने लेटर हैं, फाइव, तो फाइव के लिए क्या यूज हुआ है, फाइव हैज और यू. ठीक है, अगर मैं बात करूं नेचुरल की, दो हम लोग यहाँ पे उठा लेते हैं वर्ड्स को। नेचुरल की अगर मैं बात करूं तो नेचुरल के लिए कोड यूज हुआ है सेवन एंड और ए। ठीक है, तो अब हमें ये तो पता चल गया कि जो फर्स्ट लेफ्ट हैंड साइड की तरफ से जो फर्स्ट कोड आ रहा है वो तो टोटल नंबर ऑफ लेटर्स पे बेस्ड है, यानी जितने लेटर है उतना ही नंबर यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, तो अब उसके बाद अगर साइन देखें कि साइन क्या, जो ये सिंबल है, सॉरी सिंबल किसके लिए यूज हो रहा है, सिंबल का क्या कोड है, तो यहाँ पे सभी के लिए डिफरेंट डिफरेंट सिंबल यूज हुए हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर मैं ये चेक करूं कि सेवन के साथ एंड आ रहा है, तो यहाँ पे, यहाँ भी देखोगे सेकंड में भी तो सेवन के साथ एंड ही आ रहा है, और यहाँ भी देखो तो सेवन के साथ एंड ही आ रहा है। मतलब ये जो सिंबल है ये भी टोटल नंबर ऑफ लेटर्स पे ही बेस्ड है, जितने लेटर हैं उनके लिए अलग अलग सिंबल यूज हुए हैं, ये तो हमें यहाँ से पता चल जाएगा। क्लियर है। तो अब बात आती है कि जो ये थर्ड राइट हैंड साइड की फर्स्ट की तरफ से फर्स्ट या लेफ्ट से जो थर्ड कोड आया है ये कैसे आया है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं म्यूजिक में तो यू जो है वो सेकंड लेटर था लेफ्ट की तरफ से, बट यहाँ पे ए देखूं तो नेचुरल में ए भी सेकंड की तरफ से है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे बात करूं टू में इज में तो सेकंड लेटर तो एस है, बट टू के साथ यहाँ पे आई आ रहा है तो ये इसके साथ यूज नहीं हुआ। एट के साथ बात करूं तो यहाँ पे ई आ रहा है और मेडिसिन में ई है तो मतलब ये ई हो सकता है सेकंड लेटर हो। लेकिन अगर यहाँ पे देखें ईटिंग में सिक्स लेटर है और यहाँ भी सिक्स लेटर है, बट यहाँ पे लास्ट में ई आ रहा है और यहाँ पे सेकंड लेटर ए था, तो दैट मीन्स ये सेकंड लेटर वाला तो फंडा नहीं है। तो फिर ये क्या फंडा है, तो ये जो लास्ट लेटर यहाँ पे आ रहा है, ये लास्ट कोड आ रहा है, ये आ रहा है first vowel in the letter, ठीक है। क्या है, first vowel in the word, पूरे वर्ड के अंदर जो फर्स्ट वोवल है, जैसे म्यूजिक में यू है तो यहाँ पे यू आ गया, नेचुरल में ए है तो ए यहाँ पे आ गया। कहीं भी देखोगे अगर आप हेल्थ की बात करोगे तो टोटल कितने लेटर हैं, सिक्स, सिक्स के साथ क्या आ रहा है ई, क्योंकि जो फर्स्ट वोवल है वो ई है। लाइफ की बात करोगे फोर लेटर है, यहाँ भी फोर है भाई, ठीक है, लेकिन जो फर्स्ट वोवल है वो आई है, इसलिए यहाँ पे आई आया है। अगर एक्स्ट्रा की बात करो तो फर्स्ट वोवल ई है, देखो ई यहाँ पे आ गया क्योंकि एक्स्ट्रा में फाइव लेटर्स हैं। नाउ की बात करोगे तो देखो थ्री के साथ ओ आया क्योंकि ओ आपका फर्स्ट वोवल है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से कोड हमारे यूज हो रहे हैं, ठीक है। तो अब इन इन्हीं क्वेश्चंस का आंसर करना हमें जो हमारे पास अवेलेबल है। What is the code for balance diet. देखो बैलेंस के अंदर जो टोटल लेटर है वो एट है, ठीक है भाई, और एट के साथ क्या सिंबल यूज होगा, देखो एट के साथ यहाँ स्टार आ रहा है तो दैट मीन्स यहाँ भी क्या आएगा, स्टार आएगा। और अब फर्स्ट लेटर लेना है लेफ्ट हैंड की तरफ से, तो first letter left hand vowel sorry first vowel left hand की तरफ से ए है तो दैट मीन्स यहाँ पे ए आ जाएगा। तो बैलेंस की जो कोडिंग हुई है वो एट स्टार ए के साथ हुई है, ठीक है भाई। अब दूसरा डाइट के साथ अगर देखूं तो टोटल चार लेटर है भाई, और चार लेटर्स के साथ कौन सा सिंबल आ रहा है, एट द रेट आ रहा है, ठीक है भाई। और साथ में जो फर्स्ट वोवल है वो आई है, तो फोर एट द रेट आई और एट स्टार ए ये आपका अवेलेबल है ऑप्शन सी के अंदर, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही सेकंड के अंदर देखें, what would be the code for climatic condition. अब क्लाइमेटिक की बात करूं तो टोटल एट लेटर्स हैं आपके, तो एट के साथ सिंबल आ रहा था स्टार, और जो फर्स्ट वोवल है आपका वो लेफ्ट हैंड की तरफ से है आई, ठीक है भाई, तो एट स्टार आई होगा, तो एट स्टार आई यहाँ पे आएगा। और साथ में कंडीशन में अगर देखूं टोटल कितने लेटर हैं, नाइन, और नाइन के साथ क्या यूज हो रहा है भाई, देखो यहाँ पे नाइन के साथ इक्वल का साइन आ रहा है तो इक्वल आ जाएगा, और साथ में जो फर्स्ट वोवल है वो क्या है, ओ है, तो नाइन इक्वल ओ और एट स्टार आई, तो यहाँ पे जे है, यहाँ एट ही नहीं है, यहाँ जे है, तो आपका ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो जब भी इस टाइप की क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलते हैं तो आप हमेशा जो लॉजिक चेक करेंगे वो लॉजिक चेक करना आपको या तो टोटल नंबर ऑफ लेटर्स पे, फर्स्ट लेटर पे, लास्ट लेटर पे, उनके अपोजिट भी हो सकते हैं, नंबर ऑफ वोवल भी हो सकते हैं, नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट पे भी हो सकता है, और जो सिंबल है उनको भी इन्हीं इन्हीं लॉजिक के आधार पे बनाया गया होगा। ठीक है भाई, चलिए तो थैंक यू वेरी मच, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद करूंगा कि ये आपको सेशन अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में इसी जोश और उत्साह के साथ। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।